नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि ये सभी क्लासें आपकी UPSC और state PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए ली जा रही हैं। और याद रखिए, जो प्रीलिम्स का जो प्रारंभिक परीक्षा का पहला पेपर होता है ना, जिसमें आप देखते हैं कि इतिहास आता है, आपका भूगोल भी आता है, संविधान भी आता है, आपकी अर्थव्यवस्था भी आती है, आप देखते हैं कि विज्ञान से भी आता है, इन सभी सब्जेक्टों को आपका कवर किया जाएगा। और इसके लिए एक आपकी सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से, ठीक है। और इसी में आपकी क्रम से सभी क्लासें डली रहेंगी। मेरा ऐसा मानना है देखिए कि ये सभी क्लासें आपके प्रीलिम्स के लिए भी फायदेमंद होंगी और आपकी मुख्य परीक्षा के लिए आपको बेस बना के देगी। यानी कि आप देखिए कि जब मुख्य परीक्षा में आप लोग पहुंचेंगे या उसकी तैयारी करेंगे तो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। अभी तक आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने पूर्व मध्यकालीन भारत में जो आपके राजवंश हुए हैं उनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख ली थी, उस समय के शासकों के बारे में जान लिया था। आज हम लोग बात करेंगे जो आपके देखिए प्राचीन भारत के जो आप देखते हैं कि जो उनकी पुस्तकें हैं और कुछ, कुछ लेखक हैं, जैसे आप देखते हैं कि कौटिल्य की अर्थशास्त्र हो गई, इसके बारे में कौटिल्य के बारे में और अर्थशास्त्र के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते रहते हैं। या फिर आप लोगों ने देखा होगा कि मेगास्थनीज की इंडिका हो गई, फाहियान हो गया, समझ रहे हैं, एक चीनी यात्री था ये, इसके बारे में भी जान लेंगे। हेनसांग जो आप देखते हैं कि हर्ष के समय भारत आया था, ये भी चीनी यात्री था। और कलहन की राजतरंगिणी, इनके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे। क्या रहता है कि इनसे भी आप देखिए कि इस समय के बारे में जानकारी मिलती है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कौटिल्य के अर्थशास्त्र की, कौटिल्य के अर्थशास्त्र की। और इसमें अगर आप देखें तो कौटिल्य की के अर्थशास्त्र से मौर्य साम्राज्य के विविध पक्षों की जानकारी मिलती है। जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है ना, इससे हम लोग मौर्य साम्राज्य के बारे में काफी जानकारी प्राप्त करते हैं। और इसकी खोज की अगर सर्वप्रथम बात करें तो आप देखिए कि 1905 में इस ग्रंथ का अस्तित्व आया था और 1909 में राम श्याम प्रसाद शास्त्री ने इसका अनुवाद किया था। चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन निर्माण में कौटिल्य का सर्वप्रथम हाथ था। और आप सभी जानते हैं कि घनानंद के बारे में आप लोग सुनते हैं, नंदवंश का शासक था। आप लोग कौटिल्य के बारे में सुनते हैं, आप लोग चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में सुनते हैं और कहते हैं कि गुरु का अगर आप लोगों को महत्व समझना है तो चंद्रगुप्त और कौटिल्य से समझ सकते हैं आप लोग कि सोचिए कि आप निचली जाति के, या आप देखिए कि नीचे से उठाकर किस तरह से राजा बना देता है कौटिल्य, समझ रहे हैं आप लोग।
तो गुरु बहुत ही उच्च पद होता है गुरु का। वह इतिहास में विष्णुगुप्त और चाणक्य इन दो नामों से भी जाना जाता है। कौन? कौटिल्य। कौटिल्य को आप लोग विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं, चाणक्य के नाम से भी जानते हैं। ब्राह्मण तथा बौद्ध ग्रंथों में उसके जीवन के विषय में जो सूचना मिलती है उससे स्पष्ट होता है कि वह तक्षशिला के ब्राह्मण परिवार में उत्पन्न हुआ था। कौटिल्य ब्राह्मण जाति का था, ठीक है, और तक्षशिला के ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था। वह वेदों तथा शास्त्रों का ज्ञाता था और तक्षशिला के शिक्षा केंद्र का प्रमुख आचार्य था। कौटिल्य चंद्रगुप्त मौर्य बिंदुसार का प्रधानमंत्री भी रहा है। वह राजनीति शास्त्र का एक प्रकांड पंडित था और उसने राज शासन के ऊपर अर्थशास्त्र नामक अपने प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना की। यह हिंदू राज शासन के ऊपर प्राचीनतम उपलब्ध है, प्राचीनतम उपलब्ध है। और एक बात सोचिए आप लोग की, आप लोग आज कहते हैं ना कि हम लोग राजनीति में कुछ नहीं जाते हैं, बाकी देश आप देखते हो कि भारत के बारे में कहते रहते हैं। तो कौटिल्य ने बहुत पहले ही आप देखिए कि पूरी शासन व्यवस्था के में बता दिया था कि इस तरह का शासन होना चाहिए, इस तरह का राजा होना चाहिए। और इसलिए आप देखिए घनानंद का उन्होंने सर्वनाश करवा दिया चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा, क्योंकि उन्हें आप लगा कि ये राजा जनता के हित में नहीं है। अर्थशास्त्र में पंद्रह अधिकरणों, कितना? पंद्रह अधिकरणों और आप देखेंगे कि 180 प्रकरण हैं और इस ग्रंथ में इसके श्लोकों की संख्या 4000 है। प्रथम अधिकरण में राजस्व संबंधी विविध विषयों का वर्णन मिलता है। द्वितीय अधिकरण में आप देखेंगे नागरिक प्रशासन का विशद विवेचन मिलता है और तीसरे और चतुर्थ अधिकरणों में दीवानी, फौजदारी और व्यक्तिगत कानूनों का भी उल्लेख मिलता है। पांचवें अधिकरण के अंतर्गत सम्राट के सभासदों और अनुचरों के कर्तव्यों और दायित्वों का उल्लेख मिलता है। छठे अभी अधिकरण में आप देखेंगे कि राज्य के सप्तांग सिद्धांत का वर्णन मिलता है। अंतिम नौ अधिकरण राजा की विदेश नीति, सैनिक अभियान, युद्ध में विजय के उपाय, शत्रु देश में लोकप्रियता प्राप्त करने के उपाय, युद्ध और संधि के अवसर आदि विविध विषयों का विस्तार पूर्वक वर्णन प्रस्तुत करते हैं। आप समझ रहे हैं, विदेश नीति आजकल आप लोग देखते हैं विदेश मंत्री नियुक्त किए जाते हैं, तो आप सोचिए कि कौटिल्य ने भी विदेश नीति पर बात की हुई है। अर्थशास्त्र में नौ प्रकार के दासों का भी दासों और छह प्रकार की मदिरा, चार प्रकार के दुर्ग एवं व्यूह रचना, तीन प्रकार के युद्धों, तीन प्रकार के राजदूतों, अठारह प्रकार के तीर्थों और सत्ताईस प्रकार के अध्यक्षों और पंद्रह प्रकार की वर्ण संकर जातियों का उल्लेख मिलता है। कौटिल्य का शासन आदर्श बड़ा ही उदात्त था। उसने ग्रंथ में जिस विस्तृत प्रशासनिक व्यवस्था का स्वरूप प्रस्तुत किया उसमें प्रजा का हित ही राजा का चरम लक्ष्य था। और वास्तव में यह ग्रंथ चंद्रगुप्त मौर्य की शासन व्यवस्था के ज्ञान के लिए बहुमूल्य सामग्रियों का भंडार है और सबसे ज्यादा जानकारी हम लोग इसी ग्रंथ से प्राप्त करते हैं मौर्य वंश के बारे में। फिर आप देखेंगे मेगस्थनीज और इंडिका। तो मेगस्थनीज सेल्यूकस द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य की सभा में, राज्यसभा में भेजा गया यूनानी राजदूत था ये मेगस्थनीज।
सेलूकस निकेटर का राजदूत था एक तरह से आप कहिए, यूनानी राजदूत। और ये आप देखिए कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। इसके पूर्व वह आराकोसिया के राजा के दरबार में सेलूकस का राजदूत रह चुका था। मेगस्थनीज ने बहुत समय तक मौर्य दरबार में निवास किया और भारत में रहकर उसने जो कुछ भी देखा उसे इंडिका नामक अपनी पुस्तक में लिपिबद्ध किया। और दुर्भाग्यवश यह ग्रंथ अपने मूल रूप में आज प्राप्त नहीं है हमारे पास, इसका मूल रूप हमारे पास नहीं है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और मेगास्थनीज के विवरण से पता चलता है कि मौर्य युग में शांति और समृद्धि व्याप्त थी और जनता पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर थी और भूमि उर्वरक थी, अच्छी थी भूमि। लोग नैतिक दृष्टि से उत्कृष्ट थे और सादगी का जीवन व्यतीत करते थे। उनकी वेशभूषा सादी थी और गेहूं तथा जौ प्रमुख खाद्यान्न थे और मेगास्थनीज के अनुसार समाज में सात वर्ण थे, एक दार्शनिक, कृषक, पशुपालक, शिल्पी, योद्धा, निरीक्षक और मंत्री। उसके अनुसार भारतीय यूनानी देवता डियोनिसियस शिव और हेराक्लीज विष्णु की पूजा करते थे। मेगास्थनीज ने चंद्रगुप्त की राजधानी पाटलिपुत्र की काफी प्रशंसा भी की है। वह लिखता है कि गंगा तथा सोन नदियों के संगम पर स्थित यह पूर्व भारत का सबसे बड़ा नगर था और नगर का प्रबंध एक नगर परिषद द्वारा होता था जिसमें पांच पांच सदस्य वाली छह समितियां कमेटियां होती थी। और मेगास्थनीज के अनुसार भव्यता और शान शौकत में सूसा और एक वतना के राजमहल भी उसकी तुलना नहीं कर सकते थे। मेगास्थनीज के विवरण से मौर्य सम्राट की कर्मठता और कार्यकुशलता की जानकारी मिलती है। राजा सदा प्रजा के आवेदनों को सुनता रहता था और दंड विधान कठोर हुआ करता था। इस समय अपराध बहुत कम होते थे, जबकि सामान्य लोग घरों और संपत्ति की रखवाली नहीं करते थे। आप देखिए कि मैंने देखा है अक्सर, मैं हो सकता है कि मैं गलत हूं, हो सकता हूं। देखिए जहां दंड कठिन होता है वहां आपने देखा होगा कि आप देखिए कि अपराध कम होते हैं। इसका कारण क्या रहते हैं, आप लोग खुद बताइए कुछ इस पर कि सही है या गलत है। मेगास्थनीज के विवरण से मौर्ययुगीन विकसित व्यापार वाणिज्य का भी जानकारी मिलती है। उसने व्यापारियों के एक बड़े वर्ग का उल्लेख किया है जिसका आज समाज में आठ समाज में अलग अलग संगठन था। और इस प्रकार मेगास्थनीज के विवरण के आधार पर चंद्रगुप्त मौर्य के समय की राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक और आर्थिक दशा का पर प्रकाश पड़ता है। फिर आप देखेंगे फायान की बात आती है। फायान एक बौद्ध चीनी था जो चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आता है, गुप्त काल में, ठीक है। और दस वर्षों से भी अधिक समय तक वो यहाँ रहता है। वह मंगोलिया, गोबी मरुस्थल, खोतान, पामीर एवं स्वात आदि स्थलों को पार करते हुए गंधार पहुंचता है। वहां से पेशावर होते हुए पंजाब, फिर मथुरा, कन्नौज और कपिलवस्तु, वैशाली, कुशीनगर, पाटलिपुत्र, बनारस आदि नगरों का भ्रमण करता है। इन स्थलों को आंखों स्थलों का आंखों देखा हाल फाह्यान ने अपने वृतांत में लिखा है। वह स्थल मार्ग से भारत आया और जबकि समुद्री मार्ग से वापस अपने देश लौट गया था। फाह्यान ने फाह्यान ने भारत यात्रा के दौरान शासन सा, शान में चार हजार हीनयान बौद्ध भिक्षुओं का अध्ययन करते देखा है। खोतान में पंद्रह सौ बौद्ध भिक्षुओं विहारों के होने की बात की और पेशावर में कनिष्क द्वारा बन गए बौद्ध स्तूप का भी वर्णन किया इसने। बौद्ध धर्म में अभिरुचि होने के कारण राजनीतिक और सामाजिक जीवन का कोई स्पष्ट वर्णन फाह्यान ने नहीं किया है। गुप्त काल के कोई प्रमुख राजा के नाम तक का उल्लेख नहीं उसने उसने नहीं किया है, समझ रहे हैं। और फाह्यान के अनुसार तत्कालीन समय में संपूर्ण अधिकार राजा के पास होने के बावजूद वह प्रजा हितैषी था। उस समय प्रजा सुखी और संपन्न थी। राजा और प्रजा के व्यक्तिगत कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करता था। आवागमन की सुविधा हेतु राज्य द्वारा सड़कों का निर्माण कराया गया था। सड़कों पर यात्रियों की सुविधा हेतु विश्रामालयों का निर्माण कराया गया था। फाह्यान कृषि तथा कृषकों की उन्नत दशा का वर्णन करता था। प्रजा पर कर का भार बहुत कम था और उन्हें मुख्यतः भूमि कर ही देना पड़ता था। फाह्यान मध्य मध्य देश के लोगों को धनी, सहनशील, चरित्रवान, धर्मानुरागी बतलाता है और वर्ण व्यवस्था में अत्यधिक जटिल थी और चंडालों को अछूत समझा जाता था। धार्मिक दृष्टि से यह सहिष्णुता का युग था और राज्य धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करता था। फाह्यान ने इस काल को बौद्ध धर्म के चरमशीलता का काल कहता है, परंतु यह सही प्रतीत नहीं होता है। वस्तुतः यह काल बौद्ध धर्म की अवनति का काल था। एक सोचिए आप लोग कि आज हम लोग जो संविधान अपना पढ़ते हैं ना, इसमें काफी हद तक आप देखिए हमारे संविधान से सीख आपने, हमारे जो भी संविधान निर्माता रहे उन्होंने ली हुई है कि किस तरह से राज्य को धर्म निरपेक्ष होना चाहिए, सभी के धर्म मानने की स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। उसने आप देखिए कि चुने हुए जो हमारे देश में राजा होते हैं ना, चुने हुए राजा कहेंगे आप लोग, तो उनका भी कर्तव्य है कि जनता के प्रति वो एक तरह से जिम्मेदार रहें, उनका ध्यान रखें। फिर आप देखते हैं कि हैंसांग आता है। ये हर्ष के समय की सर्वप्रथम सब प्रमुख घटना चीनी यात्री हैंसांग का भारत आगमन होता है। हैंसांग का पिता एक अध्ययनशील व्यक्ति था जिसका प्रभाव उसके जीवन पर पड़ा। वह तेरह वर्ष की आयु में अपने बड़े भाई के साथ लोएंग के बौद्ध मठ में रहने लगा और 622 ईस्वी में 20 वर्ष की अवस्था में वह भिक्षु बन गया। उसने उसकी उत्कृष्ट अभिलाषा महात्मा बौद्ध के चरण चिन्हों द्वारा पवित्र किए गए स्थानों को देखने और पवित्र बौद्ध ग्रंथों का उनके मूल भाषा में अध्ययन करने का की थी और जो उन दिनों भारत में सुलभ थे। और इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए छह सौ उनतीस में उसने तांग शासकों की राजधानी चंगन से भारतवर्ष के लिए प्रस्थान किया। उत्तरी मध्य एशिया के मार्ग का अनुसरण करता हुआ ताशकंद, समरकंद, काबुल, पेशावर के मार्ग से भारत आया। हिंदू कुश की पहाड़ियों को पार करने के पश्चात सर्वप्रथम वह भारतीय राज्य कपीसा पहुंचा। यहाँ से कंधार, कश्मीर, जालंधर, कुलोट, मथुरा होता हुआ वह थानेश्वर पहुंचा। थानेश्वर में कुछ दिनों तक वह रुककर जयगुप्त ना, नामक बौद्ध विद्वान से उसने शिक्षा ग्रहण की। थानेश्वर में से मतीपुर, अहिछत एवं संकिसा होते हुए 636 के मध्य वह हर्ष की राजधानी कन्नौज पहुंचा। और आप देखेंगे कन्नौज से कन्नौज से कन्नौज से हेनसांग ने अयोध्या, प्रयाग, कौशाम्बी, कपिलवस्तु, कुशीनगर, वाराणसी, वैशाली, पाटलिपुत्र आदि का भ्रमण किया। पाटलिपुत्र से चलकर वह बौद्ध गया पहुंचा, जहां उसने बौद्ध वृक्ष की पूजा की। छह सौ सैंतीस ईस्वी में आप देखेंगे हेनसांग नालंदा विश्वविद्यालय बनाया गया और वहां उसने आचार्य शीलभद्र से डेढ़ वर्षों तक योग शास्त्र का अध्ययन किया। और हेनसांग ने कन्नौज की धर्म सभा तथा प्रयाग के छठे महामोक्ष परिषद में भाग लिया और प्रयाग में ही उसने हर्ष से विदाई ली और मध्य एशिया के मार्ग से वापस चला गया। हेनसांग से सी यू की नाम से अपना यात्रा विवरण लिखा। उसने मित्त ही ली ने हेनसांग की जीवनी की रचना की और हर्षकालीन भारत की राजनीतिक व सांस्कृतिक दशा की जानकारी हेनसांग के विवरण से मिलती है। उसने कन्नौज के लोगों को सब समृद्ध और नैतिक दृष्टि से उन्नत कहा। हर्ष का शासन उदार था और वह व्यक्तिगत रूप से शासन का विविध की विविध समस्याओं में रुचि लेता था। सामाजिक नैतिकता एवं कदाचार के विरुद्ध आचरण करने वालों को कड़ी सजा दी जाती थी। आवागमन के पूर्व मार्ग पूर्णतः सुरक्षित, क्या मार्ग सुरक्षित सुरक्षित थे, फिर भी लोग नैतिक दृष्टि से उन्नत थे। हेनसांग के अनुसार समाज में चार वर्णों के अतिरिक्त कई जातियां उपजातियां भी थीं। उसके अनुसार कछा कसाई, मछुए, भंगी, नट, जल्लाद आदि अछूत समझे जाते थे और नगर के बाहर निवास करते थे। हेनसांग ब्राह्मणों की प्रशंसा करता है और उन्हें सर्वाधिक पवित्र और सम्मानित जाति बताता है। वह शूद्रों की उन्नत दशा का भी वर्णन करता है। हेनसांग के अनुसार भारतीय अधिकतर सफेद वस्त्र धारण करते थे और समाज में अंतर जाति विवाह प्रचलित था, यानी कि एक जाति के लोग दूसरी जाति में विवाह करते थे। लोग मांसाहारी और शाकाहारी थे। आज के ही समय एक तरह से आप सोच लीजिए, तत्कालीन समाज में अनेक धर्म और संप्रदाय प्रचलित थे। शिव, सूर्य, विष्णु, दुर्गा आदि देवी देवताओं की उपासना का प्रचलन भी था इस समय। हेनसांग के अनुसार गंगा जल को लोह लोग पुण्य जल समझते थे, आज भी समझते हैं। लोगों की ऐसी धारणा थी कि लोग इस नदी के जल में डूबकर मर जाते हैं, उन्हें स्वर्ग प्राप्त हो जाता है। हेनसांग के विवरण से न केवल हर्षकालीन समाज एवं सांस्कृतिक की जानकारी मिलती है, बल्कि इससे सातवीं शताब्दी ईस्वी के भारतीय भूगोल के समझने में भी सहायता मिलती है। हेनसांग का विवरण निसंदेह बड़ा ही उपयोगी है। आप सोचिए, आज भी तो आप देखते हैं कि मरने के बाद अस्थियां उनकी गंगा में बहाई जाती हैं कि उन्हें स्वर्ग, उनका उद्धार हो जाए। उस समय आप देखिए कि लोग वहीं जाकर डूब जाते थे और स्वर्ग की प्राप्ति के लिए। कल्हण की राजतरंगिणी। कल्हण ने अपने ग्रंथ राजतरंगिणी की रचना संस्कृत भाषा में की और राजतरंगिणी के में कल्हण ने कश्मीर का इतिहास इतिहास प्रारंभ से ग्यारह सौ अड़तालीस से और उनचास ईस्वी तक लिखा। इसके बाद क्रमशः जॉन राज, सीवर सीवर प्रजाभट्ट ने इसे पंद्रह सौ छियानवे तक बढ़ाया। जॉन राज सुल्तान जैनुल आबादीन का दरबारी था और कल्हण ने अपनी राजतरंगिणी में उन स्रोतों का विस्तार से हवाला दिया जिनकी उन्होंने अपनी इतिहास लेखन में जांच पड़ताल की। उन्होंने अपने से पहले के ग्यारह विद्वानों का उल्लेख किया जिन्होंने राजाओं के कालक्रम अनुसार सूची दी और साथ ही उन्होंने उन विद्वानों का विवेचन पद्धति की कमियों की ओर इशारा भी किया।
कल्हण ने मंदिरों और अन्य भवनों में खुदे हुए अभिलेखों का जो युगांतकारी उपयोग किया वह एक निश्चित प्रगति का सूचक है। साथ ही पूर्ववर्ती राजाओं द्वारा किए गए भूमिदान तथा धर्म धर्मदाय के बारे में उन्होंने अभिलेखों में जो सूचनाएं एकत्रित की उनका भी उपयोग किया। इतिहास के तर्कसंगत स्रोतों के रूप में अभिलेखों का यह उपयोग निश्चित ही एक महान योगदान था। कल्हण की राजतरंगिणी में आठ सर्गों में विभक्त है, जिसमें आप देखेंगे आठ हज़ार से ऊपर श्लोक है। पहले तीन सर्गों में आप देखेंगे तीन हज़ार से ज़्यादा श्लोकों को शामिल किया गया और इसमें केवल राजवंशों की सूचियां भर दी गई। और इस युग के इतिहास के पुनर्निर्माण के लिए उन्होंने पौराणिक स्रोतों, अनुस्मृतियों तथा मिथकों का उपयोग किया। चौथे, पांचवें और छठे सर्गों में कारकोट तथा उत्पल वंश का उल्लेख है और इन्हीं सर्गों में उचित ऐतिहासिक वृत्त उभरना शुरू होता है और अंतिम दोनों सर्गों में लोहार वंश का उल्लेख मिलता है। कल्हण ने राजाओं और राजवंशों के साथ साथ तत्कालीन समाज की भौतिक स्थिति का भी ब्यौरा दिया। कल्हण के बाद आप देखेंगे इतिहासकारों ने उनके नाम को, काम को जारी रखने की कोशिश की, किंतु कोई भी कल्हण की तरह दिमाग को मुक्त या खुला रखकर इतिहास लेखन नहीं कर सका। तो ये आप देखिए वैसे तो आप लोगों को बहुत सारे इतिहासकार मिलेंगे, यानी कि इस समय भी आप देखेंगे अगर आप लोग तो कई लेखकों का उल्लेख मिलेगा, उनकी कृतियाँ देखने को मिलेंगी, लेकिन ये कुछ महत्वपूर्ण है, इनसे हमेशा आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछा जाता रहता है। तो मुझे लगा ये एक सामान्य जानकारी इनके बारे में बता देनी चाहिए। और यहाँ जाकर आपका प्राचीन भारत कवर हो जाता है। अगली क्लासों में हम लोग मध्यकालीन भारत में चलेंगे, उस पर भी इसी तरह का विस्तार से बात करते रहेंगे। आप लोग एंजॉय करते रहिए, आपके कुछ सवाल हों तो आप लोग बता सकते हैं और अपना सुझाव भी देते रहिए, कहीं कुछ सुधार करना है तो वो भी देखते रहेंगे, ठीक है।